Welcome back my YouTube family कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीकी होंगे दोस्तों आज मैं आपको वताने जा रही हूँ सोडा पेने से आपकी बॉड़ी में होने वाली चेंज़स जिससे कि आपकी बॉड़ी को क्या-क्या लुकसान हो सकते है All-time favorite होती है हमारी cold rings जी हाँ इस cold ring में पाए जाना वाला थोड़ा amount का ही सही ये सोडा जो आपकी बॉड़ी को बहुती लुकसान दायक होता है हम movie तो देखते ही हैं और घर बैठे इस तपतपाती धूप में cold ring पी लेते हैं चलिए देखते हैं इनकी side effect जी हाँ नमबर वन पे आता है आपकी brain को affect करेगा जी हाँ ये आपकी brain की mechanism को decrease करता है आपकी memory capacity को भी reduce करता है और जिससे कि आपकी learning capacity reduce होती है दोस्तों दूसरे नमबर पे आता है जब आप cold ring पीते हैं तो आपको वे मोटा पा आपको बिना बताए ही बढ़ जाएगा जी हाँ एक दिन में एक glass सोड़ा पीने से 39 pounds का sugar per year पीने के बराबर होता है तीसरा आता है high level पे इसमें पाए जाने वाली phosphoric acid जो कि आपके kidney में जम कर kidney stone form करता है जो कि आपके kidney stone होने पर बहुत ही ज़्यादा तक्लीफ देगा आपको इसलिए जब आप soda या फिर cold drinks बहुत दिनों से पी रहे हैं तो इसे कृपया धयान दे जिससे की आप इससे होने वाली kidney stone से बच सके चौथा आता है पेट में दड़ जी हाँ ये आपकी digestion की शमता को भी affect करता है जिससे की आपको constipation, gas और फिर blotting की समस्या हो सकती है ये हमारी पाचन शक्ती को बहुत ही बुरी तरे से affect करता है पहली ये जान ले दोस्तों अगर आप एक दिन में एक बार एक लास सोडा पीते है तो ये आपकी blood में और आपकी saliva में दो दिन तक रहता है और urine में चार दिन तक रहता है तो ध्यान दे इसे पीने से पहले ये बात शरूर जान लेशेगा चोथे नमबर पे आता है ये हमारी bones को भी वीक कर देता है जिससे की बहुत दिन तक अगर आप continuous सोडा पीते है या फिर लगातार सोडा पीने से आपकी body में जो bones का weakness होता है जिससे की हम लोग osteoporosis के नाम से जाने जाते है ये होना शुरू हो जाता है पांचवे नमबर पे आता है आपके heart की problem जी हाँ high liver phosphoric acid आपकी heart को affect करेगा जिससे की आपको heart attack होने की चांसे सोच सकते हैं और फिर कई प्रकार की heart की disease भी हो सकते हैं सिक्स्थ नमबर पे आता है ये हमारी lungs को affect करता है जिससे की हमें आस्तमा की problem और COPD की problem भी होती है चलिए आगे बढ़ते हैं साथवे नमबर पे आता है ये आपकी दातों को भी लुकसान पहुचाता है जी हाँ अगर आप इसका नित्य सेवन करते हैं तो ये दापतों पर जमियू एननल को भी लुकसान पहुचा कर उसे वीक बना देगा आज कल छोटे छोटे बच्चे भी कोल्ड रिंग्स पीना बहुत ही पसंद करते हैं जी हाँ बच्चों को क्या पता कि इसमें सोडा होगा अब ये हम बढ़ों को सोचना पड़ेगा कि सोडा जब बढ़ों में इतना लुकसान पहुचा रहा है तो छोटे बच्चों पे क्या असर करेगा सूच की देखिए और सतर्क हो जाए नित्य सेवन कोई भी चीज ज़ादा मात्रा में करने पे सब की ही लुकसान होते है इसी तरह सोडे आफिर कोल रिंग आप हर रोज ना पी कर कभी कबार पीए इसी तरह कई सारी वीडियोस देखने के लिए मिले डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक्स पर क्लिक करे लाइक, शेर और सब्स्राइब करना ना भूले थैंक्स फो वाच्च